हेलो मेरे प्यारे छात्रों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि रुपये को पैसे में तथा पैसे को रुपये में कैसे बदला जाता है। पहले शुरुआत करते हैं अपन रुपये से पैसे में बदलना। रुपये को किसमें बदलना है? आपको पैसे में बदलना है। तो अपने सबसे पहले क्या होता है कि आपका एक रुपये में कितने पैसे होते हैं ये जान लीजिए। एक रुपये में होता है आपका सौ पैसे। कितना होता है? सौ पैसे का आपका क्या बनता है? एक रुपया बनता है। अब एक रुपया बनता है तो अपने को रुपये से पैसे में कन्वर्ट करने के लिए कितने का गुणा करना है? सौ का गुणा करना है। देखना अपन एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि आपका एक एग्जाम्पल है कि पाँच रुपये। अब पाँच रुपये हैं आपका, तो पाँच रुपये में कितने पैसे होंगे? तो अपन वही नियम लगाएंगे, पाँच में कितने का गुणा करेंगे? सौ का। क्या लिख सकते हैं अपन इसे? पाँच रुपये को अपन क्या लिख सकते हैं? पाँच गुणित एक रुपये। अब एक रुपये कितना पैसा होता है आपका? सौ पैसा होता है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे अपन? पाँच गुणित एक रुपये के स्थान पे क्या लिखेंगे? सौ पैसे गुणे में क्या जाएगा आपका? सौ पैसे। तो क्या आ गया आपका? ध्यान से समझना, सौ का गुणा पाँच सौ में करेंगे तो कितना जाएगा आपका? पाँच सौ पैसे। पाँच रुपये कितना होता है आपका? पाँच सौ पैसे होता है। तो इस तरह से आप आसानी से रुपये को पैसे में कन्वर्ट कर सकते हो सौ का गुणा कर। अब अपन लेते हैं दशमलव वाली संख्या, जिसमें आपका क्या हो? दशमलव हो। जैसे कि आप अपन लेते हैं दो पॉइंट आठ रुपये। दो पॉइंट आठ रुपये को अपने को किस में कन्वर्ट करना है? पैसे में कन्वर्ट करना है। तो अपन दो पॉइंट आठ में कितने का गुणा करेंगे? सौ का। तो ये क्या हो जाएगा आपका? पैसे में कन्वर्ट हो जाएगा। अब दो पॉइंट आठ का गुणा करेंगे अपन, कितना जाएगा देखना। अब दो पॉइंट आठ नहीं, अट्ठाईस का अपन गुणा करेंगे सौ में। सौ में कितनी जीरो आपकी? दो जीरो। तो जीरो जीरो लग गई। अब दो जीरो में आप दशमलव कितने अंक बाद लगेगी आपकी? दशमलव बाद कितना अंक है यहाँ पे? एक। एक अंक बाद दशमलव लगेगी। तो ये कितना जाएगा? दो सौ अस्सी पैसा। कितना जाएगा? दो सौ अस्सी पैसा। दो पॉइंट आठ रुपये कितना होगा आपका? दो सौ अस्सी पैसा। तीन पॉइंट पाँच रुपये कितना होगा आपका? तीन सौ पचास पैसे। ठीक है बच्चों, अब अपन लेते हैं एक और संख्या जिसमें आपका दशमलव के बाद अंक हो। जैसे कि आपका तीसरा है कि जीरो दशमलव छः रुपये। अब जीरो दशमलव छः रुपये कितना पैसा होगा आपका? तो ध्यान से समझना, अपन कितने का गुणा करेंगे? जीरो दशमलव छः में सौ का। तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा आपका? पैसे में कन्वर्ट हो जाएगा। अब इसमें का अपन गुणा करेंगे तो कितना आएगा देखना, छः लिखा और कितनी? एक दो जीरो। कितने अंक बाद दशमलव लगाना आपका? एक अंक बाद दशमलव। तो अब ये छः साठ हो गया। क्या हो गया आपका? साठ पैसे। दशमलव के बाद जीरो कोई माने नहीं होती है, कितना है? साठ पैसा है। अगर अपन एक और संख्या लेते हैं जिसमें आपका दशमलव के बाद दो अंक हो, क्या जैसे कि देखना एग्जाम्पल है जीरो दशमलव जीरो तीन रुपये। क्या है आपका? जीरो दशमलव जीरो तीन रुपये। अब इसको आपको किसमें? पैसे में कन्वर्ट करना है। तो अपन क्या करेंगे? जीरो दशमलव जीरो तीन में कितने का गुणा करेंगे? सौ का। तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा आपका? पैसे में कन्वर्ट हो जाएगा। जीरो दशमलव जीरो तीन में अपन सौ का गुणा करेंगे, तीन में सौ का गुणा करेंगे, कितना आएगा आपका? तीन सौ। अब दशमलव बाद कितना अंक है यहाँ पे? एक और दो। तो इकाई अंक से एक और दो अंक बाद दशमलव लगा देंगे तो आपका जीरो दशमलव जीरो तीन रुपये कितना होगा? तीन पैसे होता है। तो इस तरह से आप सभी प्रकार के रुपये को पैसे में कन्वर्ट कर सकते हो। अब अपन निकालेंगे कि पैसे से रुपये में कैसे बदलते हैं। ठीक है बच्चों, अब ध्यान से समझना कि एक रुपये में कितना पैसा होता है आपका, तो एक रुपये में सौ पैसा होता है। तो अब एक पैसे में कितने रुपये होंगे, तो एक पैसे में होंगे आपका एक बटा सौ रुपये। क्या चला जाता है आपका, भाग हो जाता है सौ का गुणा। अब यहाँ पे क्या पैसे को रुपये में कन्वर्ट करने के लिए अपन क्या करेंगे, सौ का भाग देंगे या फिर एक बटा सौ का गुणा कर लीजिए। अब अपन एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल के रूप में ध्यान से समझना, एग्जाम्पल से सब कुछ समझ में आ जाएगा। एग्जाम्पल है कि छः सौ पैसे। अब आपको पता है कि छः सौ पैसे कितने रुपए होंगे, छः रुपये होंगे। कितने रुपए, छः रुपये होंगे। तो अब कैसे निकालेंगे अपन, क्या करेंगे, छः सौ गुणित क्या लिख सकते हैं इसे, एक पैसे। क्या लिख सकते हैं, छः सौ गुणित एक पैसा। अब एक पैसा बराबर कितना होता है, एक बटा सौ रुपये। तो अपन क्या करेंगे, छः सौ गुणित एक पैसे के स्थान के रुपये में कन्वर्ट करने के लिए कितना लिखेंगे, एक बटा सौ रुपये। अब ये दो जीरो से दो जीरो आपकी कैंसिल होगी, भाग देना है आप किसका, सौ का भाग देना है। तो कितना बचा आपका, छः कम छः रुपये। तो कितना रुपये और छः सौ पैसे कितना होगा आपका, छः रुपये। मतलब पैसे को रुपये में कन्वर्ट करो तो सौ का भाग दे दो। अब अपन और एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि आपका है कि पचपन पैसे, कितना है, पचपन पैसे। अब पचपन पैसों को आपको किसमें, रुपये में कन्वर्ट करना है, तो वही आप क्या करेंगे, पचपन में कितने का भाग देंगे, सौ का भाग देंगे। तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा आपका, रुपये में कन्वर्ट हो जाएगा। सौ का भाग नहीं देना है, कितने अंक, जीरो बटे में एक और दो, तो पचपन में कितने अंक बाद दशमलव लगाएंगे अपन, एक अंक से एक और दो अंक बाद दशमलव के बाद कोई संख्या नहीं है तो जीरो लिखेंगे। तो ये क्या आएगा आपका, रुपये। तो पचपन पैसे कितना होता है आपका, जीरो दशमलव पाँच पाँच रुपये होता है। और एग्जाम्पल लेते हैं जिसमें आपका सिर्फ एक अंक हो, जैसे कि आप लेते हैं आठ पैसे। अब आठ पैसे में कितने रुपये होंगे, तो आठ पैसे में ध्यान से समझना, अपन क्या करेंगे, आठ में कितने का भाग देंगे, सौ का भाग देंगे। तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा आपका, रुपये में कन्वर्ट हो जाएगा। अब ध्यान से समझना कि आठ है, अब आठ में आपको दो अंक के बाद दशमलव लगाना है, क्योंकि दो बटे में कितना जीरो है, दो जीरो है। तो अपन क्या करेंगे, दो अंक बाद दो अंक थे ही नहीं, तो अपन इसके लिख सकते हैं जीरो आठ लिख सकते हैं। किसी भी संख्या के पहले अपन जीरो लगा सकते हैं, बाद में अगर जीरो लगाएंगे तो अस्सी हो जाएगा। पहले जीरो लगा सकते हैं तो उसका मान परिवर्तित नहीं होता है। अब कितने अंक बाद, एक और दो अंक बाद दशमलव लगा दी, ये कितना होगा आपका, जीरो दशमलव जीरो आठ रुपये। कितना होगा, जीरो दशमलव जीरो आठ रुपये।